जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं Dadda Ki Khari Khari. तब पूरे देश में तहलका मचा हुआ है। बंगाल में बीरभूम जिले में एक कस्बा है रामपुरहाट, वहां पे एक गांव है बोगतुई, वहां पे एक बड़ी विभत्स घटना हुई है और एक परिवार को, एक परिवार तो नहीं है, कई परिवार हैं, वो तीन चार घरों को आग लगा के आठ लोगों को जिंदा जला दिया गया है, जिसमें से कुछ महिलाएं और बच्चे हैं, या शायद ज़्यादातर महिलाएं और बच्चे ही हैं। और तब इस पर बहुत बड़ा एक मतलब पूरे देश में हाहाकार मचा है कि बंगाल में आखिर ये हो क्या रहा है और ममता सरकार कर क्या रही है। घटना के बैकग्राउंड ये है कि वहाँ पे एक व्यक्ति था, उसका नाम है भादु शेख। तो जिस दिन ये घटना हुई है उस दिन सुबह, दोपहर में, सुबह मतलब दस ग्यारह बजे उस व्यक्ति पे पांच छह लोगों ने, जो कि मोटरसाइकिलों पे सवार होके आए थे, बमों से हमला कर दिया, क्रूड बॉम्ब से। उसको अस्पताल ले जाया गया जहां उसकी मृत्यु हो गई। अब वह व्यक्ति उस गांव का एक बड़ा प्रभावशाली बिजनेसमैन और गुंडा है। अच्छा, जिन्होंने मारा वो भी TMC के मेंबर्स हैं, तृणमूल कांग्रेस के, हमारी ममता दीदी के, और जो मरा वो भी TMC का मेंबर है। जो मरा वो गांव का उप प्रधान था। उसका बैकग्राउंड ये है कि ये 2011 तक कांग्रेस में था। फिर जब ममता दीदी का उद्भव हुआ बंगाल की राजनीति में और उनकी सत्ता आने लग गई, आती हुई दिखने लगी, तो हजारों लाखों सो कॉल्ड सीपीएम और कांग्रेस के कार्यकर्ता और गुंडे जो है वो सीपीएम और कांग्रेस छोड़ के TMC में शामिल हो गए थे। बंगाल में राजनीतिक कार्यकर्ता मतलब एक पार्टी विशेष का गुंडा, जिसे वो काडर भी कहते हैं। इसमें मैं आपको विस्तार से बताऊंगा कि बंगाल में ये काडर सिस्टम क्या होता है और गांव-गांव, गली-गली, एक-एक घर, मतलब अगर एक गली में पचास घर हैं तो उन पचास घरों के लिए बाकायदे पार्टी कैडर के रूप में एक गुंडा नियुक्त है जो कि उनसे वसूली करता है।
उसका एक बड़ा वेल ऑयल्ड सिस्टम है। मैंने इस पर बहुत कुछ लिखा है, फेसबुक पे मैंने बहुत, मेरा लेखन है इस विषय पे। मैं आपको अभी यूट्यूब पे मैंने ये सब अभी वीडियोस नहीं बनाए थे, आज मैं आपको अगर इसी वीडियो में या किसी अगले वीडियो में विस्तार से बताऊंगा कि आखिर TMC का ये वसूली सिस्टम, ये गुंडागर्दी, ये ऑर्गेनाइज्ड वे में एक वेल ऑयल्ड मशीनरी के रूप में कैसे काम करती है। तो सब भादु शेख उसी मशीनरी का हिस्सा था। ये रामपुर हाट नामक कस्बे की घटना है। जो जो गांव है ना बोगतुई, वो एकदम रामपुर हाट के एक मतलब किनारे पे बसा हुआ है, एकदम शहर के अंदर ही आप इसको मान लीजिए। तो ये रामपुर हाट जो है ना, ये बड़ा इन्फ्लुएंशियल कस्बा है और ये एकदम झारखंड बॉर्डर के नजदीक का एरिया है। और रामपुर हाट के बाहर की तरफ साढ़े तीन सौ के लगभग क्रशर्स चलते हैं और वहां पे सैंड की माइनिंग होती है, पत्थर की माइनिंग होती है। भाई पत्थर मतलब बड़े बड़े पत्थरों को तोड़कर क्रशर लगा देते हैं जिसमें गिट्टी निकलती है। तो सिर्फ गिट्टी नहीं निकलती, उसके साथ रेता बजरी का भी एक बहुत बड़ा कारोबार होता है। अब आप सोच लीजिए कि साढ़े तीन सौ क्रशर्स, तो साढ़े तीन सौ क्रशर्स से कितना माल रोज निकलता होगा, हजार दो हजार ट्रक गिट्टी बालू तो उन क्रशर से निकलता होगा। इसके अगल बगल अब उन क्रशर्स को पत्थरों की फीडिंग होती है ना, इतने बड़े बड़े पत्थर निकाल के लाए जाते हैं, फिर वो क्रशर उन पत्थरों को तोड़ते हैं, तो उन पत्थरों की ढुलाई होती है उन क्रशर तक, फिर उस क्रशर से जो माल निकलता है उसकी ढुलाई होती है शहर तक। तो कहने का मतलब है कि हजारों ट्रक्स इस पूरी इंडस्ट्री में लगे हुए हैं। और साहब ये जो भादु शेख है, ये TMC का आधिकारिक गुंडा था जो कि इन सभी ट्रकों से वसूली करता था। अच्छा, TMC का जो वसूली का जो सिस्टम है ना था, वो भी बेहद ऑर्गेनाइज्ड है। बाकायदा रसीद देते हैं गुंडागर्दी की कि आपसे इतना गुंडा टैक्स वसूला गया, और उसका फिर बाकायदा प्रतिदिन का लेजर मेंटेन होता है, डे बुक मेंटेन होती है, और डेली का डेली पार्टी हेडक्वार्टर तक हिसाब भेजा जाता है कि आज इतने रुपए इस ब्लॉक से इस व्यक्ति ने वसूले, फिर उसमें से कुछ पैसा रख के बाकी पार्टी हेडक्वार्टर, पार्टी फंड में भेज दिया जाता है। ऐसा भी होता है देश में TMC के राज में। तो सब वह व्यक्ति हजारों ट्रकों से वसूली करता था, तो निश्चित रूप से सारी वसूली तो शो करता नहीं होगा वाइट में जैसे कहते हैं, है ना, थोड़ी सी उसकी अपनी पर्सनल वसूली भी थी। इसके अलावा और भी आठ दस धंधे करता था। और वो आदमी जो भादु शेख है, वो देखते देखते जो है बड़ा रिच हो गया था, बड़ा इन्फ्लुएंशियल हो गया था, और मतलब दस बारह बॉडीगार्ड्स लेके चलता था, ऐसे मामूली गुंडा नहीं था। आप यूपी में पूर्वांचल में आपने देखा है ना कि दस बारह नाल बंदूक लेके अच्छे अच्छे माफिया चलते हैं।
तो 10-12 नाल बंदूक लेके, बॉडीगार्ड लेके वो चलता था भादु शेख। अच्छा, एक साल पहले जनवरी 2021 में उसका एक भाई था बाबर शेख, उसकी भी हत्या हो गई थी। तो ये कोई नई बात नहीं है। और हत्या करने वाले कौन लोग थे? TMC के ही सदस्य थे। ये मुसलमान, वो मुसलमान, ये कल तक उन्हीं के आदमी थे, पर जब एक आदमी जब ज्यादा बढ़ गया, ज्यादा इन्फ्लुएंशियल हो गया, तो आपस की एक राइवलरी हो गई। जो भादु शेख मरा है उसकी पत्नी है, उसका नाम है साहब तबेला बीबी। तबेला बीबी ने आरोप लगाया, तबेला बीबी और उसका भादु शेख का एक भाई है छोटा, जहांगीर शेख, दो भाइयों के तो मर्डर हो चुके हैं। जो तीसरा जहांगीर शेख है उसने बताया है कि साहब ये जिन लोगों ने मारा है उनको हर महीने 20 से तीस हजार रुपए भादु शेख दिया करता था वसूली में हिस्सा, पर वो आपस की उनकी राइवलरी थी, तो उसमें उन्होंने भादु शेख की हत्या कर दी। सोमवार की बात है ये। तो जब उसकी डेड बॉडी घर आई भादु शेख की, तो उसकी क्रिमेशन में हजारों लोग जुटे। अब सब वही है, मेरी तो बहुत पुरानी है कि गुंडे बदमाशों, मतलब हमारी सोसाइटी के लोग रोल मॉडल्स हो गए हैं सब। अब एक गुंडे के जनाजे की तैयारी में हजारों लोग चल के आए थे। कितना बड़ा भाई संत महात्मा था, क्या वाह वाह क्या बात है, हजारों लोग क्यों नहीं जुटेंगे। तो तब उसकी क्रिमेशन की तैयारी चल रही थी, तब तक जो है गुस्सा था, जो भी था, किसने बोला, किसने आग लगाई। तब जहां पर इस भादु शेख का घर था उससे थोड़ी दूर गली में उस पार उन लोगों का घर था जिन्होंने, जिन पर आरोप है कि उन्होंने भादु शेख को मारा या जिनके साथ उसकी राइवलरी थी। उन लोगों के नाम है साहब फातिक शेख, सोना शेख, ये दो लोग थे। तो साहब फातिक शेख, सोना शेख एवं अन्य दो घरों को आग लगा दी गई। उन घरों में कुछ महिलाएं और बच्चे थे। ऐसे केसेस में क्या होता है कि मर्द तो आमतौर पर घर छोड़ के भाग जाते हैं, औरतें बेचारी कहाँ जाएंगी। तो उस उनमें बच्चे थे, महिलाएं थीं, और वो उनको घरों में चूंकि पीछे से बंद कर दिया गया, भागने का रास्ता मिला नहीं, घरों में आग लगा दी गई, जिसमें वो आठ महिलाएं, सात तो मौके पे जिंदा मर गईं, जिनकी डेड बॉडीज आपने देखा होगा कि ये वो वीडियोस में निकाली जा रही है। और एक जो फातिक शेख की बीवी थी, Meena Bibi, she was severely burnt, she was taken to the hospital और वहां पे उसकी डेथ हो गई। अब तक TMC गवर्नमेंट का ये बयान आया है आधिकारिक कि आठ शव जो है, मतलब सात शव उन घरों से निकाले गए, आठवीं की मृत्यु अस्पताल में हुई।
अब साहब इस पे तहलका मचना तो स्वाभाविक था। तो वहाँ के गवर्नर हैं जगदीप धनखड़ साहब, उन्होंने जो है चीफ सेक्रेटरी को तलब किया है और उनसे रिपोर्ट मांगी है। केंद्र सरकार ने गवर्नर से रिपोर्ट मांगी है कि भैया ये लॉ एंड ऑर्डर की क्या स्थिति है बंगाल में, रिपोर्ट भेजो। और बीजेपी ने अपनी तरफ से एक पांच सदस्यीय कमेटी बनाई है कि जाइए और पूरे इलाके का दौरा करके पर्सनली सबसे मिलके एक रिपोर्ट सबमिट कीजिए। उस पांच में से चार जो है एक्स पुलिस ऑफिसर्स हैं, डीजीपी रैंक के, जो पुलिस के जो अधिकारी बीजेपी में शामिल हुए हैं, चुनाव वुनाव लड़े हैं या राज्यसभा में गए हैं। उसमें दो लोकल बंगाल के हैं, एक साथ सत्यपाल साहब हैं जो कि मुंबई के पूर्व कमिश्नर थे, वो बागपत मेरठ साइड से जो सांसद हैं। इस तरह उन पांच में से चार बड़े पुलिस अफसर्स हैं रिटायर्ड, जिनकी एक फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बना के बीजेपी ने भेजा है। इसका एक स्वाभाविक सा जो आउटरेज देश में होना था वो हो रहा है, परंतु यदि ये घटना किसी बीजेपी शासित राज्य में हुई होती तो तो इतना बड़ा बवाल मचता कि पूरा देश जो है, है ना, वो गूंज उठता। पर चूंकि ममता दीदी एक सेक्युलर स्टेट में, एक लिब्रांडो स्टेट में ये घटना हुई है, तो जैसा कि स्वाभाविक इंडियन प्रेस का है कि they are down playing it, ठीक है, दो राइवल्स की घटना है और मरने वाले मुसलमान, मारने वाले मुसलमान, इसलिए कोई बहुत ज़्यादा बवाल मचाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर हिंदुओं ने मुसलमानों की ये कर दी होती तो अरे बाप रे बाप, अब तक तो पता नहीं क्या हो जाता। अब तक तो सारे लिब्रांडो, सारे सेकुलर जो है वो कुर्ता फाड़ के जो है मुहर्रम मना रहे होते सड़कों पे, पूरे देश में बवाल मचा होता। पर सब ममता दीदी के स्टेट में तो ये सब होता रहता। सब ये है बेसिक घटना। मतलब इस प्रकार अराजकता, इस प्रकार लॉलेसनेस, टोटल जंगल राज बंगाल में चल रहा है। इससे पैरेलल एक और राज्य है थोड़ी सी दूर, उत्तर प्रदेश। वहां पे बाबा का सेकंड गवर्नमेंट रिपीट हुई है साहब, बाबा जी फिर से आ गए हैं एक प्रचंड बहुमत के साथ। अभी सरकार ने शपथ नहीं ली है, 25 तारीख को बाबा की सरकार शपथ लेगी, पर शपथ लेने से पहले ही अभी काम चलाऊ गवर्नमेंट चल रही है साहब। प्रदेश में इस समय कोई फुल फ्लेज गवर्नमेंट नहीं है, एक काम चलाऊ सरकार है। उस काम चलाऊ सरकार में भी गुंडे जो हैं लाइन, अभी हमने सारे वीडियोस देख रहे हैं हम, ये गुंडे लाइन लगा के थानों में आत्मसमर्पण कर रहे हैं और गुहार लगा रहे हैं, रो रहे हैं कि प्लीज हम गुंडागर्दी नहीं करेंगे, हमें गोली मत मारना। मतलब गुंडे छाती पीट के रो रहे हैं कि हे भगवान बचा लो, जोगी बाबा की पुलिस से बचा लो, जोगी बाबा के प्रकोप से बचा लो। सोशल मीडिया पे साहब मीम्स आ रहे हैं कि अरे बाबा आपने तो कहा था मई जून में मैं शिमला बना दूंगा, अरे सर अभी तो मार्च ही है, मार्च में ही आपके राज्य में बर्फबारी होने लग गई, अरे सर अभी तो आपने शपथ भी नहीं ली, तभी यूपी में बर्फबारी हो रही है साहब, इतना ठंडा मौसम कर दिया आपने। सर आपने तो कहा था मई जून में मैं शिमला बनाऊंगा, सर आपने तो मार्च में ही शिमला बना दिया। ये हालत है साहब गुंडों की यूपी में, और इसे कहते हैं सरकार की धमक। जहां गुंडा बदमाश गुंडई तो छोड़, जोर से खांसने, जोर से बोलने में भी चार बार सोचे कि अरे भैया धीरे बोलो, जोगी जी का राज है, कोई सुन लेगा। आजकल जोगी जी की पुलिस सीधे पैर में गोली मारती है गुंडे बदमाशों के। अभी पीछे एक और घटना हुई है, ऐसा बताया जा रहा है, I am not sure about it but I have heard कि कोई एक गुंडा था, वो किसी केस में वांटेड था, फरार था और सरेंडर नहीं कर रहा था, उसकी गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी, पुलिस को बड़ा, पुलिस पे बहुत ज्यादा प्रेशर था, तो जिला प्रशासन ने उसके घर के आगे बुलडोजर ले जाके खड़ा कर दिया। ये कल की घटना है। घर के आगे सिर्फ बुलडोजर खड़ा कर दिया। घर वालों ने फोन करके एक घंटे में सरेंडर करा दिया, अरे भैया बुलडोजर आ गया, जल्दी पुलिस के सामने सरेंडर करो नहीं तो घर ढा देंगे। सब ये होता है सरकार का इकबाल। मैं हमेशा कहता हूं राजा नहीं राज करता, राजदंड। आपने पुराने जमाने में देखा होगा ना, राज सिंहासन के बगल में एक बहुत बड़ा डंडा होता है और उस डंडे में ध्वज लगा होता है, झंडा। तो वो जो राजदंड होता है ना, जिस डंडे में झंडा लगा होता है, झंडे के साथ डंडे का बड़ा महत्व है राज्य में, गवर्नेंस में। और झंडा तो प्रतीक होता है, शासन डंडा करता है। आपने देखा होगा युद्ध में जब वो, कारगिल युद्ध में जब वो चोटियां फतेह करते थे, अपनी छुड़ाई थी उन्होंने, तो जो भी चोटी फतेह करते थे वहां भारत का झंडा लहराते थे। तो झंडा इस बात का प्रतीक है कि यहाँ हमारा शासन है, हमारा प्रभुत्व है, ये हमारी जगह है। तो झंडे का सिर्फ इतना रोल होता है। झंडे में एक डंडा लगा होता है, वो डंडा जितना मजबूत होता है ना, शासन उतना मजबूत होता है। और एक बात आपको और बता दूं, योगी बाबा जी ने एक बेंचमार्क सेट कर दिया है। पिछले दिनों, अभी पिछले एक हफ्ते से आपने देखा होगा कि एमपी से भी एक बुलडोजर की खबर आ रही है। कल मामा शिवराज सिंह जी जो है ना, चौहान साहब, उनका भी एक बयान मैंने देखा है कि गुंडे बदमाशों सुधर जाओ, एमपी में आपके लिए कोई जगह नहीं है, हम भी बुलडोजर फेर देंगे। तो कहने का मतलब है साहब, बाबा जी ने एक बेंचमार्क क्रिएट कर दिया है कि कानून व्यवस्था तो ऐसे संभलेगी, गुंडों को आप इसी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं, अदरवाइज वो तो पैरेलल गवर्नमेंट चलाएंगे। तो सब जितने भाजपा शासित प्रदेश है वहां पर तो इतना सख्त कानून का राज चल रहा है, ज्यादातर स्टेट्स में चल रहा है। फिर वो चाहे असम देख लीजिए आप, चाहे यूपी देख लीजिए, चाहे एमपी देख लीजिए। हाँ, जहां बीजेपी स्टेट्स नहीं है वहां पे तो भगवान ही मालिक है। तो सब बात यह है कि राज्य सरकारें कब तक ये ढुलमुल रवैया अपनाएंगे, और जब गुंडा एलिमेंट्स को आप प्रश्रय देंगे, स्टेट प्रश्रय देगा राज्य की सरकार से, राज्य की पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट जब गुंडों को समर्थन देगी, गुंडों को खुली छूट देगी, तो साहब यही होगा जो बंगाल में हो रहा है। और आज से नहीं हो रहा, पिछले कई सालों से हो रहा है। तो साहब आपको लॉ एंड ऑर्डर के प्रति एक जीरो टॉलरेंस पॉलिसी बनानी पड़ेगी, और अगर आप नहीं बनाएंगे तो आप हर पैरामीटर में पिछड़ते चले जाएंगे। और किसी भी राज्य की डेवलपमेंट के लिए लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था, सरकार का इकबाल होना सबसे ज्यादा जरूरी है। सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर ही एकमात्र पहली रिक्वायरमेंट है जो राज्य को प्रगति के पथ पे ले जाती है। बंगाल दिनों दिन नीचे गिरता जा रहा है। तो अब ये तो ममता दीदी को देखना होगा कि सब वो कैसे अपना स्टेट संभालती हैं। और केंद्र सरकार ने साहब एक टीम भेज दी है, देखिए क्या करते हैं। मुझे तो नहीं लगता कि कोई बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन केंद्र सरकार अभी भी लेगी बंगाल में। तो let's see, इस घटनाक्रम पे हमारी नज़र यूं ही बनी रहेगी। मैं अगली वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि बंगाल में TMC तृणमूल कांग्रेस की गुंडागर्दी किस प्रकार ऑर्गेनाइज्ड रूप, रूप से जो है चलती है। अगली वीडियो का इंतजार कीजिए कीजिए। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। ये टॉपिक बड़ा सेंसिटिव है, पता नहीं देखिए मोनेटाइजेशन होता है कि नहीं होता है। अगर तो मोनेटाइजेशन होता है तो ये आ, मेरे सभी दर्शकों के लिए ये वीडियो खुला रहेगा। अगर नहीं होता है तो मजबूरन इसको जो है ओनली फॉर मेंबर्स करके डालना पड़ेगा। तो साहब आज के लिए इस विषय पे इतना ही, अगले विषय पे फिर से मिलते हैं। Thank you very much.